हेलो, इस वीडियो में आज हम सीखेंगे Advanced Filter के बारे में। तो पहले तो हमने filter के बारे में सीखा, आज हम Advanced Filter के बारे में सीखेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे डेटा टाइप पे जाएंगे। यहाँ पे डेटा टाइप पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम सॉर्ट एंड filter इस ग्रुप में जाएंगे और सॉर्ट एंड filter में हमने पिछली वीडियो में सॉर्ट और filter के बारे में जाना। अगर आप इस वीडियो को देखना चाहते हो तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हो। तो यहाँ पे पहले हम यहाँ पे filter को देखते हैं कि filter क्या होता है, उसके बाद Advanced Filter ये क्या होता है। तो filter यहाँ पे थोड़ा सा ये बता देते हैं क्योंकि हमने इसको डिटेल में पिछली वीडियो में कर रखा है। तो पहले यहाँ पे filter लगाते हैं, जैसे यहाँ पे सीरियल नंबर यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे filter पे जाएंगे, filter पे क्लिक किया। filter पे क्लिक करते ही ये देखो यहाँ भी filter लग गया, सीरियल नंबर, नेम इसमें भी filter लग गया, रो नंबर इसमें भी filter, और सारे आगे सब्जेक्ट जो है यहाँ भी filter लग गया। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा filter के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद हम यहाँ पे Advanced Filter को करेंगे। तो सपोज़ करो हमें यहाँ पे सीरियल नंबर वन और टू ही चाहिए, बाकी सीरियल नंबर हमें नहीं चाहिए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे filter पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये सिलेक्ट ऑल है, यहाँ पे इसको अनचेक करेंगे। ये देखो अनचेक किया। इसके बाद इसको यहाँ पे वन और टू पे इसको चेक करेंगे, इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। तो ये देखो यहाँ पे सीरियल नंबर वन और टू यहाँ पे आया, बाकी यहाँ से चले गए। अगर हम ये पुराना डेटा वापस लाना चाहते हैं तो हम फिर यहाँ पे सॉर्ट एंड filter इस ग्रुप में जाएंगे और यहाँ से क्लियर, क्लियर पे क्लिक करेंगे तो पुराना डेटा यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो क्लियर पे क्लिक किया तो पुराना डेटा यहाँ पे आ गया। इसके बाद यहाँ पे नेम है, अगर सपोज़ करो हम यहाँ पे राकेश और यहाँ पे दिनेश, यही हमें यहाँ पे रिकॉर्ड चाहिए, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे नेम के filter पे जाएंगे और यहाँ पे सेलेक्ट ऑल इसको अनचेक करेंगे। यहाँ पे अनचेक किया। अब हमें यहाँ पे क्या चाहिए, एक दिनेश इसका रिकॉर्ड चाहिए और एक राकेश इसका चाहिए। इसके बाद ओके पे क्लिक किया तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो राकेश ये सीरियल नंबर थ्री पे है, इसके बाद दिनेश ये सीरियल नंबर सिक्स पे है। इनका रिकॉर्ड आया, बाकी रिकॉर्ड यहाँ से चला गया। इसके बाद अगर इसको भी क्लियर करना चाहते हैं और पुराना डेटा वापस लाना चाहते हैं तो हम सॉर्ट एंड filter के क्लियर कमांड पे जाएंगे, पुराना डेटा है वो यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो क्लियर पे क्लिक किया, यहाँ पे पुराना डेटा यहाँ पे आ गया।
इसके बाद आगे इसी प्रकार रो नंबर है, तो रो नंबर में अगर हम filter लगाने जाते हैं, हम चाहते हैं कि यहाँ पे रो नंबर 16 और 17 ये दो रो नंबर यहाँ पे आए, बाकी चले जाएं, तो यहाँ पे हम filter पे क्लिक करेंगे। filter पे क्लिक करने के बाद इसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट ऑल, यहाँ पे हम इसको अनचेक करेंगे। अनचेक करने के बाद 16 इसके ऊपर चेक करेंगे और 17 इसके ऊपर चेक करेंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो यहाँ पे रो नंबर 16 और 17 ये यहाँ पे आ जाएंगे, बाकी डेटा जो है यहाँ से हाइड हो जाएगा। इसके बाद इसको क्लियर करेंगे, ये क्लियर किया। तो इस तरह से हम filter का यूज़ करते हैं, आगे भी filter का हम यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद ये जैसे ये filter लगा हुआ है, serial number, name, row number और आगे भी यहाँ पे filter लगा हुआ है। इसको अगर हटाना चाहते हैं तो हम ऊपर हेडिंग यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे सीरियल नंबर यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद filter पे क्लिक किया, यहाँ से ये filter हट जाएगा। इसके बाद अब हम Advanced Filter के बारे में जानेंगे। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो ऊपर हेडिंग है इसकी कॉपी करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद इसकी कॉपी करेंगे, ये कॉपी किया, कॉपी करने के बाद यहाँ पे पेस्ट करेंगे। ये देखो राइट क्लिक किया और यहाँ पे इसको पेस्ट किया। अब हम Advanced Filter का यूज़ करना सीखेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे नेम को देखेंगे, जैसे ये नेम यहाँ पे ऊपर दिए गए हैं। अब हम यहाँ पे ये नेम भरेंगे कि रोहित नेम यहाँ पे कितने हैं, वो यहाँ पे सभी आ जाएं। तो इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे रोहित। ये रोहित हमने यहाँ पे लिखा। इसके बाद एंटर प्रेस किया। एंटर प्रेस करने के बाद हम ये चेक करना चाहते हैं कि ये नेम में रोहित यहाँ पे कितने हैं, तो इनकी लिस्ट हमारे पास आ जाए। तो ये देखो एक रोहित ये है, एक रोहित यहाँ पे ये है, एक रोहित यहाँ पे ये है, तो ये तीन रोहित है। जब हम यहाँ पे Advanced Filter इसको यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे तीन रोहित इनके नेम यहाँ पे आ जाएंगे, बाकी नेम यहाँ से चले जाएंगे। इसको करके देखते हैं। तो ये करने के बाद हम यहाँ पे Advanced Filter यहाँ पे जाएंगे। इसके बाद ये Advanced Filter dialogue box यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है filter the list in place. इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि ये जो यहाँ पे लिस्ट दी गई है ये लिस्ट यहाँ से हट जाए और यहाँ पे ये जो filter होके आए इस जगह आए, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे फर्स्ट पे क्लिक किया, filter the list in place. इसके बाद लिस्ट रेंज, तो लिस्ट रेंज क्या है, इस सारे टेबल को सिलेक्ट करेंगे। ये देखो सारा टेबल हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद लिस्ट रेंज ये आ जाएगी। इसके बाद नीचे दिया गया है क्राइटेरिया रेंज, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो क्राइटेरिया रेंज है इसको नीचे ये देखो, ये हम इसको दो रो को सिलेक्ट करेंगे। ये दो रो हमने सेलेक्ट की। इसके बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ये देखो ओके पे क्लिक किया।
ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो हमारे पास यहाँ पे filter होके ये लिस्ट आ गई। तो ये देखो रोहित हमारे पास तीन थे जो कि सीरियल नंबर टू, फाइव और सेवन पे थे। इनकी लिस्ट यहाँ पे बन के आ गई। आने के बाद ये जो हमारी पुरानी लिस्ट थी वो यहाँ से चली गई है और नई लिस्ट यहाँ पे बन के आ गई है। अगर हम ये पुरानी लिस्ट इसको देखना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सॉर्ट एंड filter इस ग्रुप में जाएंगे और यहाँ पे क्लियर पे क्लिक करेंगे। ये देखो क्लियर पे क्लिक किया, क्लियर पे क्लिक करने के बाद ये पुरानी लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद रोहित है, सपोज करो 16 रो नंबर वाला ये रोहित आए तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, रो नंबर 16 भरेंगे। ये देखो 16 किया तो नेम पे हमने यहाँ पे रोहित भरा हुआ है और रो नंबर पे हमने 16 भरा हुआ है। इसका मतलब ये है कि वही रोहित आए जिसका रो नंबर 16 है। तो फिर हम यहाँ पे Advanced Filter यहाँ पे गए, यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन पे ही क्लिक रखा, filter the list in place. यहाँ पे लिस्ट रेंज यहाँ पे भरेंगे हम, इस पूरे टेबल को सिलेक्ट करेंगे। ये पूरा टेबल सेलेक्ट किया, ये रेंज यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद क्राइटेरिया रेंज यहाँ पे क्लिक करेंगे और जो क्राइटेरिया रेंज है यहाँ पे इसको सिलेक्ट करेंगे। ये देखो दो रो हमने ये नीचे सेलेक्ट की। इसके बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो Advanced Filter से हमारे पास केवल वही रोहित आया जिसका रो नंबर 16 है और बाकी जो रोहित थे वो यहाँ से हाइड हो गए हैं। तो इसके बाद इसको फिर यहाँ पे क्लियर करेंगे। इसके बाद Advanced Filter में हम अगला एग्जांपल समझेंगे। नेम और रो नंबर इसको डिलीट करेंगे। यहाँ पे इसको डिलीट किया। डिलीट करने के बाद इंग्लिश, मैथ, Hindi, साइंस, ये यहाँ पे चार सब्जेक्ट है। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो इंग्लिश सब्जेक्ट है इसमें ये जो नीचे मार्क्स है केवल हमारे पास उनकी लिस्ट आए जिनके मार्क्स 80 से ज़्यादा है, तो हम क्या करेंगे, ये जो इंग्लिश सब्जेक्ट है इसके नीचे यहाँ पे लिखेंगे ग्रेटर देन 80, ग्रेटर देन 80 लिखा। इसका मतलब ये है कि इंग्लिश सब्जेक्ट में जिसके 80 से ऊपर नंबर है उनकी लिस्ट यहाँ पे बन के आए, बाकी लिस्ट यहाँ पे बन के ना आए। तो इसके लिए हम Advanced Filter का यूज़ करेंगे। इसके बाद यहाँ पे Advanced Filter यहाँ पे क्लिक किया, फिर हम यहाँ पे लिस्ट रेंज यहाँ पे इस टेबल को सिलेक्ट करेंगे। ये देखो सारा टेबल यहाँ पे सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद क्राइटेरिया रेंज यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये नीचे जो दो रो हैं इनको सिलेक्ट करेंगे। ये दो रो सिलेक्ट करने के बाद हम ओके पे क्लिक करेंगे। तो ये देखो हमने यहाँ पे लिखा था ग्रेटर देन 80 कि इंग्लिश सब्जेक्ट में उन्हीं की लिस्ट बन के आए जिनके मार्क्स ग्रेटर देन 80 है। तो ये देखो 89, 88, 84, 85। तो ये सभी 80 से ग्रेटर देन है, तो इनकी लिस्ट यहाँ पे बन के आ गई और बाकी जिनके 80 से कम नंबर है उनकी लिस्ट यहाँ पे बन के नहीं आई। तो इस तरह से Advanced Filter के ज़रिए हम इसको filter कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे इसको क्लियर करते हैं, ये क्लियर किया। इसके बाद हम इसको डिलीट करते हैं, ये ग्रेटर देन 80, इसको डिलीट किया। डिलीट करने के बाद एक और एग्जांपल यहाँ पे देखते हैं। ये देखो जैसे ये मैथ सब्जेक्ट है, इसमें हम ये चेक करना चाहते हैं कि जिसके मार्क्स लेस देन 60 हैं वो यहाँ पे लिस्ट आए, बाकी लिस्ट यहाँ से हाइड हो जाए। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे लेस देन 60। ये हमने कंडीशन लगा दी कि मैथ सब्जेक्ट में जिसके मार्क्स लेस देन 60 है वो लिस्ट यहाँ पे बन के आए, बाकी यहाँ से हाइड हो जाए। फिर हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद फिर यहाँ पे Advanced Filter यहाँ पे जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे लिस्ट रेंज, तो यहाँ पे पूरे टेबल को ये सिलेक्ट करेंगे। ये पूरा टेबल हमने सेलेक्ट किया। इसके बाद क्राइटेरिया रेंज यहाँ पे क्लिक करेंगे और ये जो रेंज है इसको यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। ये दो रो हमने सेलेक्ट की। इसके बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो मैथ्स सब्जेक्ट में जिसके मार्क्स 60 से कम है उन्हीं की लिस्ट यहाँ पे बन के आ गई। जो कंडीशन हम यहाँ पे लगाएंगे Advanced Filter में उसी के हिसाब से यहाँ पे लिस्ट बन के आ जाएगी। इसको यहाँ से क्लियर करते हैं। क्लियर करने के बाद यहाँ से इसको डिलीट किया। डिलीट करने के बाद इसके बाद Advanced Filter में अगर हम ये चाहते हैं कि जो filter होके आए वो अलग जगह filter होके आए और ये जो सारा टेबल है ये वैसा का वैसा ही रहे, तो इसके लिए क्या करेंगे हम, जैसे ये नेम है यहाँ पे नेम लिखेंगे, जैसे रोहित, ये हमने यहाँ पे रोहित लिखा। इसके बाद एंटर प्रेस किया। एंटर प्रेस करने के बाद अब हम ये चाहते हैं कि ये टेबल वैसा ही रहे और ये जो रोहित है, कितने रोहित है इस टेबल में, उनकी अलग से लिस्ट यहाँ पे बन के आए। कहाँ पे आए ये हमारी चॉइस पे डिपेंड करेगा कि हम किस सेल पे इसको लाना चाहते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, Advanced Filter यहाँ पे क्लिक करेंगे। Advanced Filter पे क्लिक करने के बाद ये Advanced Filter डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पे एक्शन में ये फर्स्ट को हमने यहाँ पे इसको सिलेक्ट किया था, ये देखो सेकंड को हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया। यहाँ पे लिखा हुआ है कॉपी टू अनदर लोकेशन, इसका मतलब ये है कि ये जो टेबल है वैसा ही रहे और ये जो filter होके आए नेम, जैसे रोहित है, ये रोहित इस टेबल में कितने हैं, ये जो लिस्ट नहीं बन के आए अलग जगह बन के आए। तो इसके लिए हम यहाँ पे सेकंड को सिलेक्ट करेंगे, कॉपी टू अनदर लोकेशन।
ये आ गया, इसको सेलेक्ट किया। इसके बाद लिस्ट रेंज पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और इस सारे टेबल को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। ये देखो सारा टेबल हमने सेलेक्ट किया। इसके बाद नीचे क्राइटेरिया रेंज यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये रेंज हम सेलेक्ट करेंगे, ये दो रो यहाँ पे सेलेक्ट की। सेलेक्ट करने के बाद तो इसके बाद है कॉपी टू। कॉपी टू का मतलब है कि ये जो कॉपी होके आए ये किस सेल में आए, तो ये देखो रो जो है यहाँ पे थर्टीन है, यहाँ पे आए तो यहाँ पे हमने क्लिक किया, filter होके आएगा, इसमें आएगा। तो इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। या हमने इसको कॉपी टू इसमें किया था, इस सेल पे जितना भी filter होके डेटा आया ये यहाँ पे आ गया। तो अलग से ये डेटा यहाँ पे filter होके आ गया। ये देखो ये टेबल वैसा का वैसा ही रहा। तो Advanced Filter के ज़रिए हम अलग लोकेशन में भी इसको filter करवा सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने Advanced Filter के बारे में डिटेल में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।